नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको ये खूबसूरत सा पायदान बनाने के लिए बताऊंगी। ये नारियल के रस्सी से हम बनाए हैं आपको, और ये बना करके आपको हम दिखाते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छा ये बनता है। इसे आप कहीं पर भी पायदान को लगाइए, ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो चलिए हम इसे बनाते हैं। ये बिल्कुल बाज़ार के जैसा है और इसको बनाने के लिए हम नारियल का रस्सी यूज करेंगे। तो देखिए, हम नारियल का रस्सी, ये हम इस तरह का नारियल का रस्सी आता है, आप इसको यूज कीजिए और इसी से हम आपको ये पायदान बनाने के लिए बताएंगे। तो इसको देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पर जो है हम धागा से पहले इस पर बांध लेंगे। देखिए इस तरह से हम धागा से लपेट लेंगे इसको, और लपेट करके इसको जो है ऐसे मोड़ लेंगे और मोड़ करके इसको देखिए यहाँ से हम लपेटेंगे। इसको यहाँ ऐसे मोड़ लेंगे और इस पे हम लपेटेंगे इसको इस तरह से। थोड़ा सा इसको लपेटना होगा, फिर इसको थोड़ा सा ऐसे मोड़ेंगे और उसके बाद इसको हम पूरा से ऐसे थोड़ा सा घुमा करके इसको गोल कर लेंगे और फिर इस पर हम लपेटेंगे। फिर देखिए थोड़ा सा ऐसे घुमाएंगे और इस पर हम इस तरह से लपेटेंगे। अब देखिए ये हमारा दो बार घूम गया है और हम इसको अब पूरा इस पे हम लपेट देंगे थोड़ा धागा को, और इसको देखिए इधर से भी हम थोड़ा सा लपेटेंगे। इसको धीरे धीरे ऐसे घुमाते जाएंगे और चारों तरफ से इसको हम लपेट लेंगे। तो इस पे 3-4 बार इस तरह से लपेट लेना है। और उसके बाद देखिए हम लपेटने के बाद यहाँ पर एक छोटा सा सुई लगा लिए हैं। ये कारपेट सुई है, इसको हमें छेद नहीं करना है, इसलिए हम कारपेट सुई से इसका काम कर सकते हैं। तो हम इसको देखिए यहाँ पर से डालेंगे और इसको हम ऐसे निकाल करके और इस पे हम इस तरह से डालेंगे। फिर देखिए यहाँ धागा के बीच से ऐसे डालेंगे और इस दोनों को हम ऐसे बांध देंगे। फिर देखिए ऐसे घुमाएंगे थोड़ा दूर के अंतराल पे, फिर ऐसे डालेंगे और इसको हम इस तरह से बांध देंगे। फिर देखिए यहाँ घुसाएंगे, धागा सुई को डालेंगे, फिर इस तरह से हम बढ़ते जाएंगे। तो अब देखिए ये हम इस तरह से इसको गोल करते जाएंगे और इसके चारों ओर से हम सिलते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर डाले, ये जो दो जो रस्सी का जो बीच में है उस पे डालना है आपको, रस्सी में नहीं डालना है। तो देखिए ऐसे इसको हम यहाँ से टाइट करके खींचते जाएंगे तो ये हमारा गोल होते जाएगा। देखिए फिर यहाँ से करें, अब ये धीरे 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 बढ़ते जाएगा। इस तरह से हम घुमाते जाएंगे और पूरे में गोल करते जाएंगे और गोल करते हुए इसको हम बढ़ाते जाएंगे। डाल इस तरह से गोल करते हुए इसको आगे जो है सिलते जाएंगे। तो इस तरह से जो है हमारा ये पायदान बन करके तैयार हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम बनाए हैं, यहाँ पर पहले किए और उसके बाद इस तरह से हम पूरे में जितना बड़ा चाहें उतना बड़ा पायदान बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये मेरा पायदान कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये पायदान का डिज़ाइन पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.